हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे यूनिट नंबर फोर में एप्लीकेशन ऑफ integration. मतलब जो एक एप्लीकेशन है वो क्या फाइंड करना है, area and volume. So volume के एग्जाम्पल दो तीन ही बुक में दिए हुए हैं और वो अब तक जी टू एग्जाम में आया भी नहीं है। तो हमें कंसंट्रेशन किस पे करना है, ओनली एरिया पे। So area A equal to हमें क्या लिखना है, मॉड्यूलस आई। मॉड्यूलस का मतलब जो भी आंसर माइनस में आता है तो वो क्या लिखेंगे हम, प्लस में ही लिखेंगे, क्योंकि ये जो एरिया है वो माइनस में नहीं आएगा, वो किस में आता है, ऑलवेज प्लस में ही आता है, राइट। सो इसलिए हमें मॉड्यूलस आई लिखना है। अब हमें आई फाइंड करना है और यहाँ पे रख देना है। सो अब आई मतलब इंटीग्रल, ओके, integration का आई है ये। तो अब integration किसका करना है वो हमें यहाँ पे एग्जाम्पल में देते नहीं है। अब तक जो हमने एग्जाम्पल देखे हैं ये चैप्टर के अंदर, उसमें क्या था, हमें फंक्शन दिया होता था, लिमिट दी होती थी और किसके रिस्पेक्ट में integration करना है सब कुछ दिया होता है, तो हम सिर्फ integration करते थे। लेकिन यहाँ पे integration भी करना है और फंक्शन भी खुद लिखना है। अब कहाँ से लिखना है, तो पहले हमें कंडीशन दी होती है। देखो यहाँ पे दी है द area bounded by, मतलब एक रीजन છે, मतलब एक પ્રદેશ છે, એ શાનાથી ઘેરાયેલો છે। सो कंडीशन दी होती है। देखो कौन से बाउंड हुआ है एरिया, तो ये curve y equal to f x, okay. और दूसरा क्या है, the x axis and the ordinate x equal to a and x equal to b. So ये चार कंडीशन दी है। तो ये चारों कंडीशन हमें पहले एक्स वाई प्लेन के अंदर हमें ग्राफिकली ड्रॉ करना है और बाउंडेड रीजन को फाइंड करना है और उनके बेस पे से हमें आई लिखना है, integration वाली टर्म लिखनी है, बाद में integration करना है। सो integration तो इजी रहेगा, लेकिन ये जो फंक्शन लिखना है, किसका integration करना है और उसकी लिमिट लिखनी है, वो इम्पोर्टेंट है। तो ये हम समझेंगे यहाँ पे बेसिक जो है दिया हुआ है इसमें। सो ये y equal to f x जो कर्व है, देखो यहाँ पे ये दिया हुआ है, ये जो कर्व है वो क्या है, y equal to f x है। एक्स एक्सिस यानी ये है एक्स एक्सिस, मतलब पहले हमें ये एक्स वाई प्लेन ड्रॉ करना है। ये हमारे एक्स एक्सिस हो गई, ये हमारा y equal to f x curve हो गया। दूसरा क्या दिया हुआ है, ordinate x equal to a and x equal to b, मतलब x इक्वल टू ए तो एक्स एक्सिस पे एक पॉइंट है ये, यहाँ से हमने लाइन ड्रॉ करेंगे, और x इक्वल टू बी कहाँ पे है, यहाँ पे, तो यहाँ से लाइन ड्रॉ करेंगे। अब ये चारों के बीच में कौन सा हमारा रीजन आया, देखो ये आया, ये जो वर्टिकल लाइन ड्रॉ की है ना, ये बाउंडेड रीजन आया हमारा। मतलब આ ચારે ચાર જે આપણને શરતો આપી છે એનાથી બધાથી આ શું છે, આ ક્ષેત્ર ઘેરાયેલું છે પ્રદેશ. સો એ પ્રદેશનો એરિયો આપણે શોધવાનો છે. આ ચારે ચાર कंडीशन मतलब ये चारों कंडीशन का जो ये कॉमन एरिया है, ये जो रीजन आपको दिखाई दे रहा है, उसका हमें एरिया फाइंड करना है। अब वो कैसे करेंगे वो यहाँ पे दिखा है, देखो हम कैसे लिख सकते हैं, I equal to integration किसके रिस्पेक्ट में, अभी ये एक्स एक्सिस पे है पूरा, तो हम किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में। हम क्या लिखेंगे, डी एक्स। तो हमें एक्स की लिमिट लिखनी पड़ेगी यहाँ पे। एक्स कहाँ से स्टार्ट होता है, ए से स्टार्ट होता है और एंड कहाँ पे होता है, बी पे। तो हम क्या लिखेंगे, ए टू बी। गेटिंग। अब किसका integration करेंगे, फंक्शन कौन सा होगा, तो ये y equal to F x. तो हम यहाँ पे y लिखे तो y, या तो हम एफ एक्स लिख सकते हैं। समझ में आ रहा है। अब यही जो है वो दूसरी फिगर में है, लेकिन उसका रिवर्स है। यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में है, यहाँ पे क्या है, y के रिस्पेक्ट में। ये देखो ये वर्टिकल y पे दिया हुआ है रीजन। सो ये जो एरिया है वो बाउंडेड हुआ है, उसके लिए जो कंडीशन दी है कौन सी है, x equal to ji Y है। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, x equal to ji Y, मतलब ये y axis, मतलब ये vertical y axis, and the ordinates क्या हुआ है, ये y equal to c and y equal to d. So ये y equal to c मतलब ये लाइन, y equal to d मतलब ये लाइन। अभी ये चारों को कंबाइन करो तो कॉमन एरिया कौन सा बनता है हमारा ये। સો આ ચારે ચાર કન્ડિશનથી ઘેરાયેલો પ્રદેશ કયો બની ગયો આવ્યો આપણે જે મેં ડ્રો કર્યું પિંક કલરની હોરિઝોન્ટલ લાઇન એ. સો એનું આપણે શું શોધવાનું છે, એરિયા મતલબ ક્ષેત્રફળ, બરાબર છે। सो कैसे फाइंड करेंगे, बहुत इजी है। जो ये एग्जांपल हमने देखा ऊपर वाला सेम वही है। सो हमें आई लिखना है, तो I equal to क्या है, integration. अब किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, देखो ये जो एरिया है वो यहाँ पे है y, तो हम y के रिस्पेक्ट में करें तो क्या लिखेंगे, dy। सो y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो y की लिमिट लिखेंगे, तो y कहाँ से स्टार्ट होता है, c से, और कहाँ पे एंड होता है, d। तो हम क्या लिखेंगे, c to d। Okay, हमारी जो लिमिट है वो ऑलवेज यहाँ पे कांस्टेंट आएगी, राइट। सो ये इजी जो पॉइंट ये होते हैं उनको ही कंसिडर करना है। अब किसका करना है हमें integration, यहाँ पे ये जो फंक्शन है x equal to ji Y उसका, तो यहाँ पे x लिखो या जी वाई लिखो, तो ये हो गया, i मिल गया। अब इनकी जो भी वैल्यू आती है वो रखनी है और integration करना है। तो बहुत इजी है। सो ये केस हो गए, अभी दो केस हो गए, और भी आ सकता है।
देखो यहाँ पे दो फंक्शन दिए हुए हैं, ये दोनों केस है। देखो यहाँ पे क्या है, if two curves y equal to f one x, मतलब कौन सा है, ये वाला, and y equal to f two x, मतलब ये, ये वाला, intersect only in a two points x equal to N x equal to B. मतलब जहाँ पे ये दो एक दूसरे के साथ इंटरसेक्ट होते हैं, मतलब એક બીજાને છેદે છે, એ પોઈન્ટ કયા આપ્યા છે, એ અને આ બીજો ઇન્ટરસેક્ટ પોઈન્ટ કયો આપ્યો છે, બી. सो ये हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। जैसे इक्वेशन लेते हैं उसी बेस पे लाइन होती है, parabola आता है, सर्कल आता है, कुछ भी हो हमें ड्रॉ करना है और हमें ये जो है बाउंडेड रीजन फाइंड करना है, બરાબર। પ્રદેશ ફાઇન્ડ કરવાનો પહેલાં તો એ શોધવાનો, તો આપણને ખબર પડે ને. પહેલાં તો એ તો ખબર પડવી જોઈએ ને ક્ષેત્રફળ શોધવા પહેલાં કે કોનું ક્ષેત્રફળ શોધવાનું છે. ઓકે, सो एरिया फाइंड करने के पहले हमें ये तो रीजन पता चलना चाहिए कि कौन से रीजन का हमें एरिया फाइंड करना है। वो रीजन कहाँ से मिलेगा, ये कंडीशन जो दी होती है उसको हम ये ड्रॉ करेंगे तब जाके हमें कॉमन रीजन मिलेगा। सो ये दिया हुआ है तो उसका कैसे एरिया फाइंड करेंगे। एरिया मतलब क्या लिखेंगे हम, मॉड्यूलस आई। मैंने बोला वैसे कि एरिया ऑलवेज पॉजिटिव आता है, तो आई का आंसर मानो कि माइनस में भी आए तभी मॉड्यूलस है तो हमें क्या लिखना है, पॉजिटिव लिखना है। अब आई कैसे फाइंड करेंगे यहाँ पे, तो बहुत इजी है, I equal to, अब क्या करना है, ये integration है। अब देखो ये दोनों कर्व है, अब हम दो में से ये y या x में से कोई में से एक चूज़ करते हैं, तो ज़्यादातर हमें ये x axis choose करनी है, मतलब x के रिस्पेक्ट में हमें integration करना है। तो मैं लिखता हूँ dx। सो हम क्या करेंगे, ये x पे ही पॉइंट है हमारे ये दोनों, इसीलिए इजी रहता है। सो x की लिमिट क्या है, देखो कहाँ से स्टार्ट होता है ये a और कहाँ पे एंड होता है b पे। सो ये बहुत इजी है, ए टू क्या लिखेंगे, b लिखेंगे। अब किसका integration करना है, तो यहाँ पे दो फंक्शन दिए हुए हैं ना, हमने जो प्रीवियस एग्जांपल देखे ये एग्जांपल, तो उसमें क्या था, एक ही फंक्शन था, तो यहाँ पे दो फंक्शन है, तो दोनों का क्या करना है, सब्ट्रैक्शन, मतलब ये f one x minus f two x और उसको ब्रैकेट में रखना है। समझ में आया? मतलब इसको वाई वन बोलो और इसको वाई टू बोलो, तो क्या करना है, y one minus y two. So दो फंक्शन है यहाँ पर, okay, y in the form of x, x का फंक्शन है y, इसीलिए हमें ये लिखना है f one x minus f two x. तो ये सेम जो है वो नीचे का जो एग्जांपल है वो भी सेम है, ये हॉरिजॉन्टल था एक्स एक्सिस पे, ये कौन से है, वर्टिकल है, राइट। सो ये इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ पे कौन से दिए है, ये सी एंड डी दिए है, और ये दो हमारे फंक्शन है। एक्स जो है वो अभी वाई के फॉर्म में है, यहाँ पे क्या है, वाई एक्स के फॉर्म में था।
सो सेम आएगा, ये दोनों का क्या आएगा, डिफरेंस आएगा। तो I इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, G one Y minus G two Y. किसके रिस्पेक्ट में करना होगा, यहाँ पे वाई के रिस्पेक्ट में, तो क्या लिखेंगे, डी वाई। और यहाँ पे लिमिट कौन सी है वाई की, सी टू डी। तो ये हो गया ये आई इक्वल टू। सो बहुत ही इजी है। तो ये बेसिक हो गया कि हमें ये इंटीग्रेशन कैसे लिखना है, मतलब एरिया मतलब हमें ये करना है मॉड्यूलस आई। अब आई फाइंड करना है तो आई कहाँ से फाइंड करेंगे, ये कंडीशन दी होती है वो हमें एक्स वाई प्लेन पे ड्रॉ करनी है, और जो कॉमन एरिया आता है, ઓકે, બધી કન્ડિશનનો મતલબ બધી શરતોનો ઘેરાયેલો પ્રદેશ એ પહેલાં શોધવાનો, એના પરથી આપણી આ લિમિટ મુકાશે અને કોનું ઇન્ટિગ્રેશન કરવાનું એ કોના રિસ્પેક્ટમાં કરવાનું એ. સો બહુ ઇઝી છે. એક એક્ઝામ્પલ ચાર માર્ક્સમાં આવે જ છે હંડ્રેડ પર્સન્ટ. કોઈ પણ પેપર જોજો, એરિયા ફાઇન્ડ કરવાનો એક એક્ઝામ્પલ હશે જ. અને આ શું થઈ ગયું, એપ્લિકેશન ઓફ ઇન્ટિગ્રેશન, મતલબ સંકલનની ઉપયોગિતા. सो हम नेक्स्ट वीडियो में इनके बेस पे एग्जाम्पल देखेंगे, और एग्जाम्पल देखने से पहले जो उसके लिए थोड़ा बहुत रो मटेरियल चाहिए, मतलब कि पैराबोला आता है तो पैराबोला कैसे ड्रॉ करना है एक्स वाई प्लेन पे, कोई लाइन आती है तो कैसे ड्रॉ करना है, पैराबोला ऐसा आता है ऐसा ही क्यों ड्रॉ करना है, वो सब कुछ हम पहले थोड़ा बहुत देख लेंगे। और सब कुछ नहीं देखेंगे, लेकिन जो एग्जाम्पल में यूज़ होने वाला है वही देखेंगे, और उसके बाद हम एग्जाम्पल स्टार्ट करेंगे।